हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करने जा रहे हैं जीपीयू को ओवरक्लॉक करने के सॉफ्टवेयर के बारे में, जिसका नाम है M S I Afterburner. M S I Afterburner को इंस्टॉल करेंगे, दिखाएंगे कैसे इंस्टॉल करना है और उसका वर्किंग कैसे होता है, कुछ डाउट्स क्लियर करेंगे उसके बारे में। तो चलिए सिस्टम पे चलते हैं। सबसे पहले गूगल ओपन कर लेना है कोई भी ब्राउज़र पे अपने, और ओपन करेंगे M S I Afterburner. M S I Afterburner click करते ही सबसे पहला वीडियो जो सबसे पहला पेज जो खुलेगा वही होगा afterburner का। नीचे आएंगे, डाउनलोड afterburner पे क्लिक करेंगे, डाउनलोड कर लेंगे afterburner को। मैंने क्रोम को यूज़ किया तो नीचे ही आ जाता है उस पर। ओपन कर लेंगे, इसको एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। जिप आई है तो इसलिए इसको एक्सट्रैक्ट करेंगे जिप को। जिप को एक्सट्रैक्ट करने के बाद में इंस्टॉलेशन का इजी प्रोसेस होता है। डबल क्लिक करके इंग्लिश पूछ रहा है, अगर आप चाइनीज़ बोलते हो तो आप चाइनीज़ भी कर सकते हो। मैं इंग्लिश समझ जाऊंगा तो इंग्लिश ही कर लेते हैं। I accept कर लेना, फिर नेक्स्ट कर देना। I accept के बाद फिर ये Rivatuner एक ऑप्शन आ रहा है, इसको इंस्टॉल करना बहुत ज़रूरी है। आप इसे चाहो तो अनचेक कर सकते हो, लेकिन मैं कहूँगा कि इसको इंस्टॉल रखना, बाद में बताएंगे कि इसका क्या पर्पस होता है। बहुत ज़रूरी है Rivatuner ये, तो इसको चेक ही रहने देना। ऊपर वाला आप अनचेक नहीं कर पाओगे, ऊपर वाला तो आप इंस्टॉल कर ही रहे हो तो ऊपर वाला अनचेक नहीं कर पाओगे। Rivatuner को भी चेक कर देना। फोल्डर पूछेगा, फोल्डर कुछ इसमें छेड़छाड़ छेड़छाड़ करने की ज़रूरत नहीं है, अपना सब नेक्स्ट करते चले जाओ। और ये इंस्टॉल हो रहा है। ये इंस्टॉल होने के बाद ही तुरंत Rivatuner इंस्टॉल करने को बोलेगा। तो इंस्टॉलेशन हो रहा है ये। देखिए तुरंत Rivatuner के लिए पूछने लगा। ये फिर Rivatuner के लिए पूछा कि इंग्लिश ही चेक करेंगे कि नहीं, आपकी जो लैंग्वेज है वो कर सकते हो आप। आ, फिर उसके बाद आ, आप फिर I accept कर लेना, नो करोगे तो भाई इंस्टॉल नहीं होगा, तो एक्सेप्ट कर लेना। अभी उसके बाद चलेंगे, फिर नेक्स्ट करेंगे, ब्राउज फोल्डर सेलेक्ट करेगा, उसके बाद आ, फिर से फोल्डर सेलेक्ट करेगा और नेक्स्ट कर देंगे तो इंस्टॉलेशन प्रोसेस चालू हो जाएगा। अभी जब तक ये इंस्टॉल हो तब तक बता दें, अगर आपका इंटरेस्ट फिनिश कर दीजिएगा, फिनिश हो जाएगा ये तो इंस्टॉल हो जाएगा। साथ में एक पॉपअप खुलेगा जो कि आपको कहेगा कि आप किसी ब्राउज़र पे इसे ओपन करिए। ब्राउज़र पे ओपन करने का पर्पस क्या होता है कि आ, इस ये कुछ अपन मतलब अपने बारे में बताना चाहता है आपको, तो ब्राउज़र पे ओपन कर लेना, किसी जिस पे भी ओपन करने को कहे ओके कर देना, ये ओपन हो जाएगा। मेरा एज पे हुआ है ओपन, तो एज पे देख लीजिए वर्जन्स के बारे में दिखा रहा है कि कौन कौन सा वर्जन है इनके। बहुत लंबा चौड़ा डॉक्यूमेंट्स है, पढ़ना हो पढ़ लेना, चुनने आई हो तो पढ़ना, नहीं आई हो तो ना पढ़ना। हालांकि मैंने नहीं पढ़ा, फिर भी आपको दिखा देता हूँ कितना लंबा है, बहुत बहुत सारी चीज़ें, हालांकि कोई पढ़ेगा नहीं इसको। तो फिर इसको क्लोज़ कर देते हैं क्योंकि इसका कोई पर्पस है नहीं अपनी लाइफ में।
आ, अभी क्या हुआ कि ये इंटरफेस खुला, पर आप ने देखा होगा यूट्यूब पे जितने लोग ओवरक्लॉक करते हैं उनका तो दूसरे तरीके का डिज़ाइन होता है। उसके लिए आप सेटिंग में जाना सबसे पहले, क्योंकि जब भी आप ओवरक्लॉक करोगे तो किसी का मतलब फर्स्ट टाइम कर रहे हो, that means अगर आप अभी इंस्टॉल कर रहे हो तो इंटरफेस देख के आप थोड़ा चाहोगे कि इस तरीके का इंटरफेस तो उसका नहीं है जिसको आप कॉपी कर रहे हो। तो उसके लिए क्या करना है कि सेटिंग में जाके सबसे लास्ट वाले पे जाना है, यूज़र इंटरफेस पे। यूज़र इंटरफेस पे user user interface syncing properties आएगी, उस पर जाके क्लिक करोगे जब तो वहाँ पे देखोगे डिफरेंट डिफरेंट इंटरफेस आएगा, मतलब कि आ, इसका लुक चेंज हो जाएगा जिस तरीके का ये दिख रहा है। इसको भैया अपने हिसाब से जिसको आप कॉपी कर रहे हो या जिसकी आप ओवरक्लॉकिंग देख रहे हो जीपीयू को ओवरक्लॉक करने के लिए, उसकी कर लेना। नीचे ओपेसिटी, ओपेसिटी मतलब ट्रांसपेरेंसी और उसकी साइज़ का भी ऑप्शन है, तो वो भी करके देख लेना, अपने हिसाब से कर लेना जो भी आप करना चाहो, जो आपके लिए सूटेबल हो जितना वो कर लेना। तो उससे क्या होगा कि बैकग्राउंड में अगर कुछ चल भी रहा है तो आपको बॉदर नहीं करेगा अगर आप ओपेसिटी बढ़ा दोगे उसकी, क्योंकि पीछे की चीज़ें भी दिखने लग जाएंगी। आ, मैं सेलेक्ट करना चाह रहा हूँ रेड वाला, क्योंकि रेड ही ज़्यादातर यूट्यूबर्स ओवरक्लॉक करते समय यूज़ करते हैं। आ, क्योंकि आप अभी नए हैं इसलिए आपको उन्हीं की कॉपी करना होगा, या अगर आपका कोई और किसी को फॉलो कर रहे हैं जो किसी और ऑप्शन, किसी और इंटरफेस को फॉलो कर रहा है, मतलब किसी और इंटरफेस को दिखा रहा है, कलर का दिखा रहा है, या उसका लुक चेंज है जिसको आप ना समझ पाएँ, तो उस तरीके का आप कर लेना, सारे उसी में अवेलेबल होते हैं। सो, अभी आ जाते हैं उसी आ, अपने इंटरफेस पर आ गए, रेड कलर का मैंने कर लिया है। अभी आ जाते हैं Rivatuner वाली बात पे कि Rivatuner का पर्पज़ क्या था। तो आप सेटिंग में जाओगे, Rivatuner का क्या पर्पज़ है मेनली कि आपको दिखाता हूँ, जो कि आप देखोगे यूट्यूबर्स और गेमर्स दिखाते रहते हैं, फ्रेम रेट ऊपर चलता रहता है, राइट, गेम खेलते रहते हैं और इस तरीके से फ्रेम रेट ऊपर चलता रहता है। तो आपने देखा होगा कि ये कैसे होता है। तो ये मेन पर्पज़ है Rivatuner का, यही हेल्प करेगा आपको Rivatuner। तो आप सेटिंग में जाओगे, इसके सेटिंग पे, ये सेटिंग है, इस पर क्लिक करोगे और मॉनिटरिंग पे जाओगे जब, तो मॉनिटरिंग पे ये सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। तो इसको आप जब आ, क्लिक करोगे इस पर, जैसे ये चेक है ना, अनचेक करो, चेक करो, तो जो चेक रहेगा उसको क्लिक करके, चेक पे क्लिक करके फिर show it on screen display पे कर देना, ठीक है। और इसके आगे जब जब ये आप करोगे तो इस पर लिख के आ जाएगा इन ओ एस डी, राइट। और जो जिसको भी आपको करना हो सबको आपको ऐसा एक एक बार करना पड़ेगा। देखिए जिस पे जिस पे मैं क्लिक करता जाऊंगा show in on screen display, उस पर उस पर इन ओ एस डी लिख के आता जाएगा। तो ये सारी प्रॉपर्टीज़ आपकी जब आप गेम खेलोगे ना तो ऊपर ही दिखाने लगेगा। ये कोर क्लॉक को कर देते हैं, पावर कंजम्पशन को कर देते हैं, फ़ैन को कर देते हैं, टेम्प लिमिट को कर देते हैं अभी अप्लाई ओके कर देंगे ना, तो जब आप अब गेम खेलोगे तो आपके गेम जब भी ओपन करोगे तो वो दिखाने लगेगा ऊपर ही। तो उसका हेल्प होता है कि किस फ्रेम रेट से आप गेम खेल रहे हैं, और अपने सिस्टम को, अपने जी पी यू को, अपने सी पी यू को समझने में आपको हेल्प होती है। तो ये कर लेना, और अगर कोई क्वेश्चन हो तो पूछना, जवाब देंगे, टेंशन नहीं लेना। अगर आपका इंटरेस्ट भी gaming, gadget, P C, online earning और वीडियो एडिटिंग में तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। पुराने वीडियो जाके देखो, बहुत सारे पड़े हुए हैं, मज़ा आएगा आपको देख के। इसके बारे में कोई क्वेश्चन हो तो पूछना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आगे और भी वीडियो आने वाले हैं।